तो दोस्तों यहाँ ना रिसेंट एक बड़ी तगड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है जिसको इवन मैंने अपने कंप्यूटर में भी इंप्लीमेंट कर लिया और रिलेटेड किसके हैं यार? Control panel, अपने प्यारे control panel. अगर यार कंप्यूटर यूज़र हो तो control panel का यूज़ जो है ना तुमसे अच्छा कोई नहीं जानता होगा। अनइंस्टॉल से लेके कोई प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करना है, सेव पावर सेविंग मोड या यार बूस्टअप ही करना है, हम लोग ने यार control panel को हमेशा यूज़ करा है और करते रहेंगे, अभी कर रहे हैं जब तक चल रहा है, है ना। पर यार यहाँ रिसेंट में क्या हुआ है, जिस तरीके से यार हम लोग जानते हैं कि Microsoft वाले विंडो, अब तुम लोग यार ये बात तो जानते होगे कि विंडो 10 है, इसके अब जो भी है यार विंडो 11 या 12 नहीं आने वाली है। Microsoft ने ऑफिशियली एक नोटिस जारी कर दिया, तुम चाहो तो रीड कर सकते हो। इतना मेरे को लगता है कि तुम्हें शायद पता होगा, इतने तो अवेयर हो गए यार। तो अब यार 11 12 वर्जन तो विंडो का आने नहीं वाला, ये लोग विंडो 10 को ही अपडेटेड करते रहेंगे। तो यहाँ पे यार रिसेंट में यार एक विंडो का अक्टूबर का अपडेट आया है, हर महीने यार शायद साल में दो बार ये देते हैं अपडेट मेजर वाले, ठीक है। तो वहाँ अक्टूबर का ये जो अपडेट आया 20H2 नाम से, शायद तुमने अपडेट कर लिया होगा, मुझे जरूर बताया यार, तुम जेन्युइन विंडो यूज़ कर रहे हो तब भी, और अगर तुम फेक कर रहे हो ना, मतलब तुमने फेक तो यार लीगल तरीका ही है यार, वही Microsoft का यार तुमने करा होगा डाउनलोड, समझ सकते हो वेबसाइट से, वहाँ पे आईएसओ फाइल करके, तो वो भी एक लीगल तरीका है, वहाँ पे भी अपडेट देखने को मिलते हैं। तो वहाँ से भी अगर तुम्हारे कंप्यूटर में अभी अपडेट आया तो उसे कर लो, 20H2 वर्जन यहाँ पे नया विंडो 10 का आ चुका है। तो उस अपडेट में इंक्लूड क्या करा गया, बहुत कुछ है वैसे तो, पर यहाँ बहुत बड़ा एक मेजर चेंज करा गया जिससे हमें यार ये चीज़ पता चल गई है कि control panel का रिटायरमेंट आ चुका है। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ यार, इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है। अगर तुम यार ये अपडेट कर लेते हो अपने कंप्यूटर में, उसके बाद, हाँ इसके बाद ना तुम अपने कंप्यूटर के अंदर जो तुम्हारा यार MY PC का ऑप्शन होता है, बेसिकली MY PC में properties पे क्लिक करोगे ना तो तुम्हारे यहाँ पे जो control panel है वो ओपन नहीं होगा। यार मेजरली अगर तुम आ, कहीं पे भी जाते हो, किसी अपने दोस्त के ही कंप्यूटर को चेक करना है कि भाई तेरे कंप्यूटर में क्या सिस्टम रिक्वायरमेंट है, या किसी का भी यार कंप्यूटर अगर कोई यूज़र है तो वो चाहता है चेक करना कि क्या है, तो उसको यार हमेशा यही रहता है MY PC पे जाना है और वहाँ properties पे क्लिक करना है और वहाँ फर्दर यार देखते हैं हम लोग क्या डिटेल्स हैं। पर Microsoft ने बहुत बड़ा एज मारा है, मेरे को लगता है ये बहुत मेजर चेंज है, और मेरे को लगता है ये बहुत हद तक एक डेली यूज़ के हिसाब से बताऊँ तो बहुत अमाउंट में लोग रोज़ अपने कंप्यूटर में properties में जाके वहाँ चेक करते हैं, वो चीज़ को बेसिकली पूरा चेंज कर दिया है। अब अगर तुम ये चीज़ करते हो ना तो तुम्हारे स्क्रीन पे रिजल्ट है यार। अब तुम्हें यहाँ पे जो विंडो का एट विंडो एट से इन्होंने एक सेटिंग देना स्टार्ट करा अलग से, जो अब काफ़ी पॉपुलर हो रही है और काफ़ी एडवांस और लुकिंग में भी बहुत अच्छी लगती है, देखा होगा तुमने। तो उस सेटिंग में ये डायरेक्टली हमें रीडायरेक्ट कर देता है, control panel से अब वो चीज़ हटा दिया है इन लोगों ने। तो यहाँ बोल सकते हो यार अब धीरे धीरे ये लोग control panel को रिटायर कर रहे हैं या हटा रहे हैं, क्योंकि काफ़ी हद तक फीचर जो control panel के विंडो सेवन में थे ना वो अब नहीं देखने को दिखते हैं। पर मेरे को लगता है यार ये धीरे धीरे ये चीज़ को करेंगे अपडेटेड टू अपडेटेड। बाकी मुझे ज़रूर बताना control panel को क्या तुम चाहते हो कि उसका रिटायर, मतलब कि यार उसको हटा दिया जाए या विंडो से, और तुम्हें नया वाला सेटिंग पसंद है कि नहीं, मुझे ज़रूर बताना, मैं जानना चाहूँगा। बाकी हाँ यार इस वीडियो में इतना ही।
क्योंकि मैंने सोचा यार अपडेट के बारे में तुम्हें बताना जरूरी है। अक्टूबर का अपडेट आए हुए थोड़े दिन हुए हैं और अभी तक यार काफ़ी हद तक यूज़र को मिल चुके हैं। तो मैं, मेरे पास भी अभी रिसेंट में आया था तो मैंने चेक करा तो ये यार काफ़ी अलग लगा देखने में। बाकी हाँ ठीक है यार, इस वीडियो में इतना ही। अगर पसंद आई हो तो लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब और शेयर। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।